वेलकम गाइस, वेलकम डू दो द शो, दिस एजनराक सेनी, MBBS प्रमाईस पनेडेल कॉलेस, बिकानेश सुब इस वायरलोजी सीरी चल रही थी, आज उसका लेक्चर 3 है, ठीक है इसके अंदर हम पढ़ेंगे वायरल रेप्लिकेशन, जो वायरस होता है, वो कैसे रेप्लिकेट करता है वो हम यहाँ पर पूरी डिटेल स्टडी करेंगे, उसकी कौन-कौन सी स्टेजेज हैं attachment होता है, penetration होता है, uncoating होती है, biosynthesis होता है, assembly होता है, maturation होता है, release होता है यह जो सारी stages है, बहुत अच्छी तरह किसे पढ़ेंगे, easy language में यहाँ पर पढ़ने वाले हैं तो बहुत interesting वीडियो है, बिना skip करेंगे, पूरी वीडियो जरू देखेगा, ठीक है सबसे पहले हम बात करें, वाइरल जो replication है, वो कैसे होता है, ठीक है वाइरस है, जिससे हमने बात करते हैं, bacteria की, बैक्टरिया के अंदर जो division होता है, binary fusion से होता है लेकिन वाइरस में यह system है, यह absent होता है, binary fusion, तो वाइरस में आखिर होता है, क्या है binary fusion एक simple तरीके का division है, जबकि जो viruses होता है, एक simple division से ओर नहीं करते, virus undergo complex way of cell division जो complex way है, जो cell division का complex way शो करते हैं, complex जो तरीका शो करते हैं, और यह जो complex तरीका है, यह 7 sequential steps में होता है 7 sequential steps में, जो viral है, virus जो है, वो replicate करता है अपने आपको, ठीक है, कौन से stages है, sequential stages है सबसे पहले attachment होगा, अब मैं एक overview बता रहा हूँ, जैसे मालो, यह हमारी cell membrane है, हो cell membrane है, यह साब virus आ गया, virus red से div node कर रहा हूँ मैं, यह virus आ गया सबसे पहले virus यहाँ पर attach होता है, attachment होगा, फिर virus यहाँ पर penetrate होता है, penetrate मतलब अंदर जाएगा, ठीक है, penetrate होगा ठीक, virus के अंदर यह captured था, तो यह अंदर nuclear material पाया गया, ठीक, अब penetration होगे बाद, अब फिर क्या होता है, uncoating, uncoating मतलब, uncoating मतलब, जो भी भारी envelope है, यह फिर captured है, वो तूडता है, वो तूडता है, तो यह envelope है, यह तूड गया, और इसके अंदर यह nuclear material था, यह भार आ गय ठीक, इसे हम बोलते है, uncoating, अब यह nuclear material भार आ गया, अब बहुत सारे virus है, उनको साब के nuclear material भार आ जाएंगी, फिर होता है, biosynthesis, फिर biosynthesis मतलब, बहुत सारे synthesis होता है, बहुत सारे components का, कौन से components का, जो virus को जरूरत होती है, उन components की synthesis होता है, then जो components बने, उनको क्या होता है, assemble क करना होता, assemble मतलब packing, packing जानते हो, आपके पास बहुत सारे सामान है, दुकान के अंदर सामान है, ठीक है, उसके packing करते हैं अपन, ठीक है, वो packing को बोलता है, assembly, फिर क्या होता है, maturation, फिर जो assembly हुआ, जो virus particles बने, उनकी क्या होता है, maturation होता है, then release होता है, तो इस seven sequential steps है, वो हम यहां पर details से study करेंगे, ठीक है, attachment क्या होता है, suppose करो guys, attachment क्या होता है, यह आपकी host cell membrane, this one is host cell membrane, host cell membrane, host cell membrane, host cell membrane पे guys, बहुत सारे receptors present होते हैं, यह क्या है, receptors present है, host cell membrane पे, और जो virus होता है, जो virus है, यह हमारा virus है, इस virus के उपर बहुत सारे क्या होते हैं, बहुत सारे क्या होते है जो इनलब होता है वाइरस का उसके पर बहुत सरे attachment sites होती है यह क्या है attachment site और जो host cell membrane है वहाँ पर ही क्या है receptors है और जब यह attachment site इन receptors फे बाइंड हो जाएगी तो attachment complete हो जाता है तो कैसे attachment होएगा देखो हम बता रहे आगे यह virus particle है यह क्या है यह attachment sites है यह attachment sites यह attachment site ठीक है यह virus है attachment site होगे यह host cell surface है इनके पर बहुत से receptors परेंट है यह क्या है black black यह receptors है अब इन receptor पे यह virus आएंगे वायरस पार्टिकल एक जो अटेच्मेंट साइटा ये आएंगे और क्या कर देंगे गाईज क्या कर देंगे यहां पर अटेच हो जाएंगे यह अटेच हो गया और फर्म फर्मली अटेच हो जाते हैं समझ में आ गया अटेच्मेंट कैसा होता है कोभी वायरस पार्टिकल जो जो cell surface है, host cell membrane की उस पे bind हो जाता है, उसके receptors पे bind हो जाता है, उस process को हम बोलते है, attachment, समझ में आ गया, clear, दोना example से, यह एक example यहां बताया मैंने, एक example यह बताया, ठीक है, पूरा समझ में आना चाहिए, अब पात करते हैं HIV, example लेते हैं HIV, HIV की जो structure आप देखते पढ़े होंगे यहां पर glycoprotein GP120 पाया जाता है, ठीक है, HIV यह HIV है, और host cell, यहां पर यह host cell की CD4 होती है, वहां पर यह attach होता है, यह glycoprotein in CD4 पर attach हो जाएगा और attachment यहां पर complete हो जाता है, attachment क्या है, host cell membrane पर वायरस का attach होना, उसे हम बोलते हैं attachment, ठीक सबसे पहले attachment होता है, next time बात करते है, penetration अब guys, देखो, simple सा fund है, यह cell membrane है, यह host cell membrane है, host की cell membrane, यह cytoplasm है अंदर, यह virus आया, ठीक है, वायरस यहां पर attach हो गया, अब वायरस को आगे function करने के लिए, host cell membrane को penetrate करना होगा और cytoplasm इसके अंदर घुसना होगा, तब ही तो वायरस आगे function कर पाएगा, ठीक है, तो इस virus को इस host cell membrane को penetrate करना होगा, और अंदर घुसना होगा, तो इसी penetration process को, host cell membrane को तोड़ने की process को ही हम क्या करते है, penetration करते है, clear, अब penetration जो होता है, तीन तरीके से होता है, एक होता है phagocytosis, एक होता है membrane fusion, एक होता है injection of nucleic acid, अब phagocytosis कैसे होता है, वो हम देखते हैं, guys phagocytosis कैसा हो यहाँ पर बताते हैं यह हमारी cell membrane है यह cell membrane है यह हमारा virus particle है यह capsule है यह nuclear material है nuclear material है यह cell membrane होगी यह वाली अब क्या करता है यह यह cell membrane है यह क्या इंगल्फ कर लेती है इंगल्फ कर लेती है इस virus particle को इंगल्फ करने के बाद में यह ऐसे कुछ होगा यह इंगल्फ कर लेगी है यहाँ से और virus particle अंदर से ला जाएगा इस process को हम बोलता है cell mediated endocytosis इस process क्या बोलता है endocytosis clear समय में आगया तो देखो Phagocytosis में क्या होता है, occurs through receptor mediated endocytosis के थुरू होता है, result in uptake of virus particle in endosome of host cytoplasm, मैं बताया न, uptake हो गया, host cytoplasm के अंदर, uptake of virus particle in host cytoplasm, समझ में आ गया, clear है यहां तक, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है, फिर second method है, पहला method penetration हम देख लिया, Phagocytosis, second method है membrane fusion, membrane fusion कैसे होता ह membrane fusion कैसे होगा हमें आपर बताएंगे guys, ठीक है, यह हमारी host cell membrane है, यह कह है host cell membrane, cell membrane है, ठीक है, अब guys यह हमारे पास, यह है हमारा, यह कह है enveloped, enveloped virus का, यह कह है enveloped virus, enveloped virus का, और अंदर क्या पाया जाएगा, यह nuclear material है, यह कह है, यह कह है nuclear material, ठीक है, ठीक है, और nuclear material किसे चार और, यह capsid हो गया, blue वाला क्या है, capsid, हमने virus की basic में बकिया था, कि भार भार lipid layer होती है, उसे envelope बोलते है, then capsid, then capsid के अंदर nuclear material, अब इस वाली method में, इस वाली method, penetration method में क्या होता है, यह जो है, यह cell membrane हो गई, ठीक है, यह envelope जो है, यह cell membrane से bind हो जाता है, envelope क्या होता है, cell membrane से bind हो जाएगा, cell membrane से bind हो जाता है, ठीक है, और जो capsid है, वो अंदर चला जाता है, वो capsid जो है वो कहां चला जाएगा अंदर चला जाएगा capsid और जो उसके अंदर material है क्या चला जाता है अंदर यह क्या है capsid है और यह क्या है nuclear material nuclear material और जो envelop है वो कैसे fuse हो जाता है envelop fuses with host cell membrane और इस process को हम बोलते हैं membrane fusion process क्या बोलता है membrane fusion process of penetration समझ में आ गया पहला हमने देखा phagocytos phagocytos में endocytosis हो रहा था ठीक है ठीक है membrane fusion में हमने भी पढ़ा यह envelop virus में होता है हमने पढ़ा ना भी envelop virus में जिस HIV हो गया fusion होता है इसके अंदर enveloped protein का with plasma membrane of host cell ठीक है समझ में आ गया हमने बताया अभी कि जो envelop protein है उसका fusion होता है हमने यहां बताया ना गैस यह जो fusion हो रहा था यह fusion हो रहा था envelop protein का plasma membrane के साथ ठीक है for nucleocapsid enter केवल nucleocapsid enter करता है cytoplasm के अंदर ठीक है whereas viral envelope remain attached to host cell membrane यह हमने यहां पर बता दिया अब आता है injection of nucleic acid दो method हमने देख लिए penetration कैसे हुआ एक तो direct phagocytosis से एक membrane के fusion से एक होता है nucleic acid अब phagocytosis में पूरा virus particle अंदर जा रहा था phagocytosis में पूरा virus particle अंदर गया अब take virus particle जो कि membrane fusion में envelop रह जाता है और सिर्फ capsid और nuclear protein अंदर जाते है जबकि इस method में सिर्फ और सिर्फ nucleic acid जाता है injection of nucleic acid यह कैसे होता है वह मताता हूं ठीक है अब nucleic acid वाला method कैसे होता है यह मताता हूं अपने बेक्टरियो फेज का नाम सुना होगा ऐसे हो था बेक्टरियो फेज कुछ ठीक है अब बेक्टरियो फेज क्या करता है बेक्टरियो फेज यह हो सेल मेंब्रेन है यहां अटेक हो जाता है अपने टैल से ठीक है यह यह capsid है तो bacteria phase में bacteria phase जो है यह किसको affect करता है bacteria को यह virus किसको affect करता है bacteria को अब हमें पता है bacteria के अंदर rigid cell wall होती है क्या होती है rigid cell wall होती है तो rigid cell wall यह क्या है भार क्या होता है cell wall होती है bacteria के अंदर तो cell wall होएगी तो penetrate नहीं कर पाएगा ठीक है तो capsid जो है वो अंदर नहीं जा पाएगा इंवलब भी अंदर नहीं जा पाएगा ठीक है तो क्या अंदर जाता है सिर् होर सिर्फ नुक्लियर जो मैटेरियल है गार थेरों devo जाता है टेक है किसी जाता है समझ मैं आगा, तो यहां पर क्या लिखावा देगो, बैक्टरियो फेस के अंदर यह होता है, cannot penetrate rigid cell wall, rigid cell wall को penetrate नहीं करता, so only nucleic acid is injected, समझ मैं आगा, तीनो प्रोसेस, phagocytosis, membrane fusion, injection of nucleic acid, मैं वापस बता रहा हूँ, तीनो प्रोसेस को एक सेकंड में revision के लिए, देखो, phagocytosis में क्या हो रहा था, phagocytosis में यह हमारी cell membrane थी, ठीक है, यह virus particle था, cell membrane इस virus particle को क्या कर रहा है, engulf कर लेती है, ठीक है, endocytosis, engulf कर लेगी, ठीक है, इस virus particle को, यह हो गया, engulf कर लेती है, और अंदर ले लेती है, ठीक है, इस virus particle, इसे मोलता है endocytosis process, ठीक है, एक प्रोसेस यह होग वाइस पार्टिकल यह कैया है Capsid ठीक है мतलर चेंज नहीं करा रहा हूं डाये Bets बनारहं यह कैया है論 पकलेसे इसमें क्या होता है जो इंडलंड है वह यहाँ पर याँ पर प्लाइट चलो हो जाता है और जो बैक्टरियो फेज जो है, सेल वोल होती है, बैक्टरिया के अंदर, जिसके वज़ाए से इनलप और जो कैप्सीड वो अंदर नहीं जा पता, सिर्फ और सिर्फ नुक्लियर मैटरियल अंदर जाता है, तो तीनों प्रोसेस हैं, यह मैंने एक सेकंड में वापस बता दी, clear? लेकिन हमें में काम के से, nuclear material से, तो हमें capsid को तोड़ना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, break करना पड़ेगा, तो guys, uncoating में क्या होता है, यह capsid वो break होता है, break करते हैं capsid को, ताकि nuclear material भार निकल सके, ठीक है, तो क्यो मैदद करता है, जो lysozomal enzymes होता है, host cell के, वो क्या करत था स scratch तो थे हैं यह दो नहीं पड़िएड को तोड़ने की ज़रौत नहीं पड़ेगी तो यह वालि जो अंकोटिश आहिए यह और भार निकल गया, फिर उसके बाद मुझा बायो जरी बायोस संथेज आएगए इन इस दुप फॉलोग वायरल कंपोनेंट्स जो वायरस को नीड है जो नीड है जीन कंपोनेंट्स की उन कंपोनेंट्स की यहां पर सिंथेज होता है clear next assembly अब काई अब biosynthesis process के अंदर बहुत सारे चीजे बन गई जैसे capsidpte बन गई आपके nucleic acid बन गया nucleic acids बन गई ठीक है बहुत सारे चीजे बन गई envelop बन गई ठीक है अब इनको assemble भी तो करना है इनको assemble करेंगे हम एक तरह इन सबको Assemble करेंगे, तब भी तो Virus Particle बन पाएंगे, ठीक, बहुत सारे आपके पास चीजे हैं, जिसे आपको कोई भी आपको चाय बनानी है, ठीक है, चाय बनानी है, तो आपके पास चीनी भी है, आपके पास चाय भी है, चाय पत्ती भी है, तो आप इन सबको Assemble करना पड़ क्या बोलते हैं, assembly, ठीक है, viral nucleic acid and proteins are packed together to form progeny virus, हमने पताया ना, हमारे पास nucleic acid भी है, हमारे पास protein भी है, और cytopplasm के अंदर भी हो सकती है, अगरे DNA virus है, तो nucleus के अंदर assembly होती है, जब कि RNA virus है, तो cytoplasm के अंदर assembly होती है, next, फिर उता maturity, 및 kedy के baptöretion के बाद में maturation करना होता है, maturation क्या होता है host cell nucleus के अंदर भी हो सकता है cytoplasm क्यों हो सकता है और membrane जो host cell membranes है वहाँ पे भी maturation हो सकता है clear last stage आती है release release एक बहुत important है हमारे पास बहुत सारे ये cell membrane थी ये cytoplasm था अब cytoplasm के अंदर जो host cell cytoplasm है बहुत सारे virus particles बन गे साब ये virus particle बन गे अब इनको release भी तो करना रहेगा इनको release करेंगे तब ही तो आगे bacterial cycle हो sorry viral cycle हो चल पाएगे तो release डोटर वायरन, डोटर किसको का है जो नहीं वाले बने हैं और किस किस process से होता है एक तो देखो direct lysis से हो जाए ये cell membrane है ये virus particle एक direct cell membrane को तोड़के भाहर चल जाए उस process को बोलते है lysis, उसको बोलते है lysis और ये lysis कौन कौन से बेक्टरे करते है lysis आपके करेंगे non-inlept viruses और bacteria phase ये process करते है lysis वाले एक होता है गईज एक होता है ये हमारी cell membrane है ये हमारा बेक्टरिया है ये sorry virus है ये को तो budding process budding मतलब budding क्या होता है ये ऐसे है ये budding निकलेगे budding निकलेगे ऐसे ऐसे ठीक है budding से बहार जाएंगे ये viral particle है budding के थूरू बहार जाएंगे budding जो कौन करेगा enveloped virus करें during budding they acquire a part of host cell membrane ये जो viral particle है ये capsid जो है ये क्या करेंगे guys ये host cell membrane को host cell membrane को क्या करेंगे cover कर लेंगे थोड़ी सी budding के थूरू ये budding होएगी तो ये virus particle देखो ये budding हो रही है ये वाली budding हो रही है तो ये virus particle के थोड़ी थोड़ी ये cell membrane अटेश जाएगी और जो cell membrane attached होती है उससे हम बोलते है इनुलप उसके अंदर बोलते हैं इनुलप उससे क्या बोलेंगे इनुलप बोलेंगे During budding, virus particle acquire a part of host cell membrane to form lipid part of their inulap ठीक है तो inulap खहाँ से आता है? Host cell membrane से आता है During budding, budding से जाते है न भार तो छोड़ा सा part cell membrane का इस virus particle के attach हो जाता है इनुलप का synthesis नहीं होता है यह मैंने थोड़ा गरद पता दिया तो यह वापस जान में रखना Assembly के अंदर इनुलप particle का synthesis नहीं होता Assembly के अंदर आपकी capsid बनेगा आपका nuclear materials बनेगा यह सारी चीजे बनेगी जबके इनुलप जो होता है वो कहाँ पर आता है इनुलप कहाँ से produce होता है जब budding होती है wholesale membrane की तब wholesale membrane का कुछ पार चिपक जाता है और उसे हम बोलते है इनुलप तो इस सारी चीजे होई ठीक है वीडियो अच्छा लगाँ तो like जरू करना राइज, subscribe जरू करना चैनल को और share जरू करना क्योंकि बहुत मैनत लगते है वीडियो बनाने में ठीक है